नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूपीएससी अड्डा 247 पे। देखिए, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो स्पीकर हैं जिनका नाम है nancy pelosi, ये जो है अब taiwan से रवाना हो चुकी है। अब ये साउथ कोरिया पहुंच चुकी है, उसके बाद में ये जापान के दौरे पर निकलेंगी। कुल मिला के जो nancy pelosi हैं ये एशियन टूर के ऊपर है प्रेजेंट टाइम पे, और इन्होंने taiwan भी विजिट किया है। अब इसी चीज़ से, इसी न्यूज़ से चीन जो है वो बौखलाया हुआ है। जैसे ही nancy pelosi का जो प्लेन है taiwan से रवाना हुआ साउथ कोरिया की तरफ, यहाँ पर 27 चाइनीज वार प्लेन जो है वो एंटर कर गए taiwan के एयर डिफेंस जोन के अंदर। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं। nancy pelosi के जैसे ही जेट taiwan से उड़ा, 27 Chinese fighter jets enter Taiwan air defence zone as a tension flare. तो ये काफ़ी एक बड़ी न्यूज़ आप मान सकते हैं, और इसी वजह से कई बार ये मेंशन किया जा रहा है बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स में कि क्या चीन और taiwan के बीच में युद्ध जो है वो शुरू हो चुका है या फिर शुरू होने वाला है, या china जो है इस चीज़ का बदला taiwan से किस तरह से ले सकता है। तो पर्टिकुलर इसी टॉपिक को डिस्कस करने के लिए ये वीडियो आपके लिए बनाया गया है। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, इसे प्रेजेंट करता हूं मैं। मेरा नाम है सौरभ स्वामी। और आगे बढ़ने से पहले कल से जो है यूपीएससी फाउंडेशन लाइव बैच जो है वो शुरू हो चुका है फॉर द 23 एंड 24 यूपीएससी अटेम्प्ट। आप जो है इसको एनरोल कर सकते हैं। Pre plus mains plus C SAT तीनों की तैयारी जो है आपको करवाई जाएगी। काफ़ी कम प्राइस के अंदर बाइलिंगुअल कोर्स जो है आपके लिए बनाया गया है। और साथ ही यदि आप स्टेट पीसीएस की भी तैयारी करना चाहते हैं, चाहे फिर वो यूपी पीसीएस हो, एमपी पीसीएस हो, हरियाणा पीसीएस हो, यूके पीसीएस हो, जेएनके पीसीएस हो, सो एंड सो फार, बहुत से स्टेट पीसीएस के कोर्सेज, टेस्ट सीरीज के कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो आप इनको भी एनरोल कर सकते हैं। एसपीसीएस जो अगस्त है उसका ऑफर अभी भी वैलिड है, तो आप यहाँ पर 77% का डायरेक्ट डिस्काउंट पा सकते हैं। ऑल महापैक्स जितने भी लाइव क्लासेस के साथ में मिलता है। आपको क्या करना है, आपको अड्डा 247 एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उसके बाद में ये जो कोड आपको यहाँ दिखाई दे रहा है वाई फाइव सेवन टू कोड, ये कोड आप जब यूज़ करेंगे तो आपको शायद ये 77% का फ्लैट डिस्काउंट मिल सकता है। कोड आपको शायद अब अच्छे से दिख पा रहा होगा। वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो आपको यूज़ करना है for the gain heavy discount. चलिए आगे चलते हैं। देखिए, अमेरिकी प्रतिनिधित्व सभा में की जो अध्यक्ष है nancy pelosi, इनके जाते ही चाइनीज फाइटर जेट जो है वो taiwan की सीमा में घुस गए और इनकी संख्या लगभग 27 बताई जा रही है। तो 27 चाइनीज वार प्लेन जो है वो taiwan के इस एयर डिफेंस जोन एरिया में फ्लाई होते हुए दिखाई पड़े थे। जैसे ही nancy pelosi का जो जेट है वो अपने अगले देश के दौरे की तरफ निकला। दरअसल देखिए, चीन के भारी विरोध के बीच ये जो पेलोसी है ये taiwan की यात्रा इन्होंने करी है। अब उनके जाते ही चीन जो है कहीं ना कहीं बदला लेना चाहता है taiwan से, क्योंकि china ने हमेशा से इस पर्टिकुलर स्टेप का विरोध किया था, अमेरिका को भी वार्न किया था, लेकिन आराम से बिल्कुल इजी वे में इजीली जो nancy pelosi है वो taiwan आई, डेलीगेशन से भी मिली और बहुत कुछ इन्होंने china के बारे में भी कहा और अमेरिका का सपोर्ट जो है वो दिखाया taiwan को। ये सब करके अब वह अगले दौरे के लिए निकल चुकी हैं।
आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि चाइना जो है इन सब चीज़ का बदला कैसे ले सकता है ताइवान से। देखिए, चाइना जो है मिसाइल टेस्ट कर सकता है around the border of Taiwan, drills कर सकता है, एक्सरसाइज कर सकता है चाइना ताइवान को डराने के लिए, या अटैक भी कर सकता है। उसके अलावा इकोनॉमिकली भी बहुत सारा इफेक्ट जो है ताइवान के ऊपर चीन डाल सकता है, जैसे सैंड, फिश, टैक जो है इनको, इनका जो एक्सपोर्ट होता है कहीं ना कहीं ताइवान से, उनको बैन कर सकता है, क्योंकि सेमीकंडक्टर का हब माना जाता है। जो चिप्स आप देखते हैं मोबाइल में, लैपटॉप में, हर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में, उनका एक बहुत बड़ा हब है ताइवान। उसके अलावा सैंड जो है, जो मिट्टी है, उसके ऊपर भी बैन लगा दिया जा चुका है। यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हैं, इसके ऊपर पर्टिकुलर न्यूज़ आ चुकी है। हाँ, इसके ऊपर ये जो सैंड है उसके ऊपर बैन करने की जो बात है वो कही जा चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, China unleashes economic curbs on Taiwan with sand, fruit and ban. तो यहाँ पर सैंड और फ्रूट के बैन को लगाकर चाइना बदला ले सकता है ताइवान से। उसके अलावा जो सेपरेटिस्ट रहते हैं बॉर्डर पे, उनको क्रिमिनलाइजिंग कर सकता है, डिप्लोमेटिक प्रोटेस्ट कर सकता है, साइबर अटैक कर सकता है। साइबर अटैक भी करने की कोशिश जो है चाइना के द्वारा की गई है। इसके लिए भी न्यूज़ हमारे सामने आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, Taiwan defence ministry website hit by cyber attack amid China's tension. तो ये भी हो चुका है, इसी वजह से ऐसा कहा जा रहा है। और ये तो मिलिट्री टेस्ट और ड्रिल्स की बात जो चल रही है, ये पर्टिकुलर जो मैप है वो चाइना का जो माउथ पीस है ग्लोबल टाइम्स, उसने पब्लिश किया है ट्विटर के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ताइवान को चारों तरफ से एक तरीके से वारशिप से घेर लिया गया है। हालांकि यहाँ पर अमेरिका के नेवल बेस भी स्थित है, लेकिन एयर डिफेंस जोन में एंट्री कर चुके हैं। उसके साथ साथ अगर हम पानी में देखें तो पानी में भी ताइवान को चारों तरफ से घेरा जा चुका है और कुछ आइसलैंड को कब्जा करने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही है, जैसे सोनकाकू आइसलैंड या फिर योनागुनी आइसलैंड, जो ताइवान के छोटे छोटे आइसलैंड हैं। चाइना की, ताइवान की बॉर्डर में नहीं है ये, लेकिन उनके ऊपर ताइवान जो भी अपना काम करता है। तो इसी वजह से कहा जा रहा है कि ये जो ईस्ट चाइना सी है, इसमें एक बड़ा स्टेप चाइना ले सकता है फॉर द ताइवान. और ताइवान को, ताइवान के जितने भी छोटे छोटे आइलैंड हैं, इनको कैप्चर करने की पूरी पूरी कोशिश जो है चाइना कर सकता है। वैसे देखिए, एक चीज़ मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि ये जो विजिट है पेलोसी की, ये कितनी महत्वपूर्ण है, क्योंकि पेलोसी जो है पिछले 25 वर्षों में ताइवान की यात्रा करने वाले अमेरिकी प्रतिनिधित्व सभा के, मतलब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के पहले अध्यक्ष हैं। और ताइवान को अपना क्षेत्र मानने वाले चीन ने द्वीप को चारों ओर से कई सैन्य अभ्यासों के तहत घेर लिया है और इसकी घोषणा जो है वो भी चाइना ने कर दी है। कड़े जो बयान हैं वो जारी किए जा रहे हैं चाइना की तरफ से। इससे पहले बुधवार को पेलोसी ने यह कहा था ताइवान का दौरा करने के बाद में कि अमेरिका का हमेशा सपोर्ट जो है ताइवान के ऊपर रहने वाला है। अमेरिका जो है स्वशासी द्वीप के प्रति अपनी ये जो एक्टिविटीज़ है इनसे पीछे नहीं हटेगा। और ताइवान के राष्ट्रपति साई इंग वेन की मुलाकात के बाद में एक स्टेटमेंट मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा जो nancy pelosi ने दिया था, उस स्टेटमेंट को आप ध्यान से सुनिए।
इस, इस, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में ये कहा गया था कि आज दुनिया जो है लोकतंत्र और निरंकुशता के बीच में चयन करने की चुनौती का सामना कर रही है। स्पेसिफिकली ये बात जो है इन्होंने मेंशन करी है। उसके बाद में ताइवान और दुनिया भर में लोकतंत्र की रक्षा करने वाले जितने भी देश हैं, अमेरिका उनको सपोर्ट देने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध है, ये स्टेटमेंट दिया है nancy pelosi ने। उसके साथ साथ ताइवान के इस एयर डिफेंस जोन में पर्टिकुलर यदि हम बात करें तो हमेशा से एक न्यूज़ हमें मिलती आई है कि ताइवान के एयर डिफेंस जोन में चाइनीज़ जेट्स देखे गए हैं। आपको याद हो तो जब यूक्रेन और रशिया का वार स्टार्ट हुआ था, उसके कुछ दिनों बाद में ही, तीन से चार दिन बाद में ही ताइवान एयर डिफेंस जोन में 21 जो प्लेन है, चाइनीज़ फाइटर जेट है, वो देखे गए। तो उसके बाद में ये एक तरीके से अपेक्षाएं लगाई जा रही थी चाइना से कि शायद हो सकता है जिस तरीके से इन्वेजन किया है रशिया ने यूक्रेन पर, उसी तरीके से चाइना भी ताइवान के ऊपर अटैक कर सकता है। लेकिन ये बात उस समय इतनी इफेक्टिव नहीं निकली, लेकिन फिर भी इसको लेकर चाइना वास्तव में काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। और अगर हम आगे की बात करें तो ताइवान का ये कहना है कि उसने किनमेन के पास में एक संदिग्ध ड्रोन को भगाने के लिए आग भी लगाई है। मतलब ये जो किनमेन आइसलैंड है, इसके ऊपर इस तरह की एक्टिविटी देखी गई है, क्योंकि ताइवान की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसने ये कहा है कि एक अज्ञात विमान जो है वो ड्रोन के साथ बुधवार को रात को किनमेन द्वीपों के ऊपर से उड़ रहा था और बाद में उसके ऊपर आग भी लगाई गई। इसी वजह से आप ये भी चीज़ समझ सकते हैं कि ताइवान की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है वो कितनी ज़्यादा एक्टिव है इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर। और इसके साथ साथ ताइवान ने विमान भेदी मिसाइली प्रणाली को सक्रिय भी कर दिया है और हवाई गश्त करने वाले हम जो विमान हैं उनको भी तैनात कर दिया है ड्यू टू चाइना's फियर। इन सब चीज़ों की वजह से ही ऐसा कहा जा रहा है कि चाइना चाइना और ताइवान के बीच में यदि वार होती भी है या चाइना इन्वेजन करता है ताइवान पे, तो जिस तरीके से यूक्रेन रशिया को जवाब दे रहा है, शायद उससे ज़्यादा अच्छे तरीके से ताइवान जो है चाइना को जवाब दे सकता है। क्योंकि कहीं ना कहीं आप ये भी समझ सकते हैं कि ताइवान अपने आप में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से कंप्लीट प्रोसेस में है कि यदि चीन का इन्वेजन होता भी है तो किस तरीके से लड़ा जा सकता है। हालांकि ये कहना बहुत ही मुश्किल काम है कि चीन को हरा पाएगा ताइवान, लेकिन फिर भी देखिए आप इस चीज़ को एक चीज़ से और समझ सकते हैं कि ये सब चीज़ें चाइना के लिए इतनी सीरियस क्यों हैं। देखिए उसका एक पर्टिकुलर रीज़न ये है कि चीन की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी बीसवीं जो कांग्रेस है वो इसी साल होनी है। बीसवीं कांग्रेस का मतलब जितने भी लीडर्स हैं वो एक साथ बैठेंगे, एक पर्टिकुलर कांग्रेस होगी, सम्मेलन होगा।
जिसमें शी जिनपिंग जो है लगातार तीसरी बार राष्ट्रपति पद का दावा करेंगे। अब ऐसे में पेलोसी का दौरा जो है शी जिनपिंग के दावे को कमजोर करने वाला है, इसीलिए वह इस कदम का शायद कड़ा जवाब दे सकते हैं। इसी वजह से ये जो बातें हैं पर्टिकुलर प्रेजेंट टाइम पे कही जा रही है। और वैसे भी देखिए यहाँ पर ये taiwan स्थित है, आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये जो है पर्टिकुलर ये taiwan स्थित है, ये china है, ये taiwan china की बॉर्डर है। और ये जो आप ब्लू स्टार देख रहे हैं, ये ब्लू स्टार जो है ये अमेरिका के नेवल बेस हैं जो taiwan को चारों तरफ से घेर के रहते हैं हमेशा से। और यहाँ पर ये आप जापान देश देख सकते हैं और यहाँ पर है साउथ कोरिया और ये है नॉर्थ कोरिया। तो nancy pelosi जो है इससे पहले मलेशिया थी, उससे पहले ये सिंगापुर थी, सिंगापुर के बाद में ये taiwan इन्होंने विजिट किया, उसके बाद में अब ये साउथ कोरिया पहुंच चुकी है, फिर ये जापान के लिए जाएंगी और इस तरह से इनका जो एशिया टूर है वो पूरा हो जाएगा। अब देखिए china के नेवल बेस भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो रेड स्टार आपको दिखाई दे रहे हैं ये china के नेवल बेस हैं। तो इस तरीके से ये जो वार है इतना आसान नहीं होगा, इसीलिए कई सोशल मीडिया पोस्ट में वर्ल्ड वार थ्री की जो संख्या है वो भी दी जा रही है, क्योंकि यहाँ पर china के सपोर्ट में बहुत से देश आ चुके हैं, लाइक रशिया है, पाकिस्तान है, और taiwan को सपोर्ट करने के लिए जर्मनी जर्मनी ने भी अपना बयान दिया है, अमेरिका ने भी, तो अमेरिका तो खैर हमेशा से taiwan को सपोर्ट करता ही आया है। तो इस इन सब चीज़ों से एक तरीके से एक एक्टिविटी जो है वो शुरू हो चुकी है इस ईस्ट चाइना सी के अंदर। आगे हमें देखना होगा कि क्या इसके परिणाम निकल सकते हैं या फिर क्या कुछ हो सकता है। खैर, आपको जरूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।